Hello friends, welcome back again. और देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने भी CCS यूनिवर्सिटी से कोई भी course UG, PG, diploma, certificate course complete कर लिया है और आप जानना चाहते हैं कि आपको CCS यूनिवर्सिटी के अंदर Marksheet और Degree और Provisional Certificate कैसे आपको रिसीव होगा और कब कब आपको ये चीज़ मिलती है, सब कुछ जानकारी मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों, चैनल पे फर्स्ट टाइम तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आपने CCS यूनिवर्सिटी से कोई भी कोर्स कंप्लीट कर लिया है, कोर्स कंप्लीट होने के बाद बात आती है सबसे पहले Marksheet की। तो देखिए दोस्तों, Marksheet तो आपको कॉलेज से ही रिसीव हो जाएगी, यानी आपकी first year, second year, third year और जो भी आपका फाइनल ईयर है उसकी Marksheet आपको कॉलेज से ही आपको रिसीव हो जाएगी। ये कब कब मिल सकती है आपको? देखिए, मान लीजिए आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गया, सेकंड ईयर कंप्लीट हो गया, हो सकता है आपको सेकंड ईयर में ही आपकी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की Marksheet मिल जाए, या फिर फाइनल ईयर में आपको तीन ईयर, तीनों ईयर की जो आपकी Marksheet है वो आपको रिसीव हो जाए। या अगर आपका कोर्स फोर्थ ईयर का है तो आपको फोर्थ ईयर में आपको फोर ईयर की आपकी Marksheet आपको रिसीव हो जाएगी। और जब आपको Marksheet रिसीव होगी तो उस पर आपको डेट भी मेंशन होगी कि आपकी जो Marksheet कब इशू हुई थी, और उस पर डेट जो आपको मेंशन रहेगी आपको नीचे मिल जाएगी। Marksheet नीचे आपको डेट ऑफ इशू जो आपको मिल जाएगी कि किस डेट को आपकी Marksheet आपकी रिसीव हुई थी। तो यहाँ पे देखिए, date first year second year की जो Marksheet डेट है वो सेम शो कर रही है, और फाइनल की जो Marksheet है वो यहाँ पे डेट थोड़ा एक ईयर बाद की शो कर रही है। तो यानी इसका मतलब ये है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की Marksheet एक साथ हमारी इशू हुई थी और थर्ड ईयर की Marksheet हमारी जो थर्ड ईयर की फाइनल ईयर कंप्लीट होने के बाद हमारी रिसीव हुई है। तो Marksheet तो आपको बेसिकली आपको कॉलेज से ही मिलने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों Degree की और Provisional Certificate की। तो देखिए दोस्तों, Provisional Certificate भी आपको कॉलेज से मिल जाएगा, यानी जिस कॉलेज से आप कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं उससे ही आपको Provisional Certificate भी मिल जाएगा। अगर आपको कॉलेज से Provisional Certificate नहीं मिल रहा है तो आप CCS यूनिवर्सिटी की मेन वेबसाइट पर जाके वहाँ से आप ऑनलाइन अपना Provisional Certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं और Provisional Certificate रिसीव कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों Degree की। तो देखिए, Degree आपको मिलती कब है? तो दोस्तों Degree मेनली आपको जब आप कोर्स कंप्लीट हो जाता है उसके दो साल बाद आपको Degree मिलती है। यानी जो भी आपका कोर्स है, जो भी आपने कोर्स मान लीजिए 2022 में आपने कोर्स कंप्लीट किया है, 2021 में कंप्लीट किया है, 2023 में कंप्लीट किया है, उसके एक या दो साल बाद आपको Degree आपको मिलती है। और अब साथ में CCS यूनिवर्सिटी के अंदर Degree मिलने का प्रोसेस भी आपका चेंज होता रहता है। कभी-कभी क्या होता है, यूनिवर्सिटी में जाके ही आपको Degree मिलती है, लेकिन अभी जो क्या हो रहा है, जो स्टूडेंट 2021 से पहले पास आउट हैं उसको Degree आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। एक फॉर्म को अप्लाई करना होता है ऑनलाइन Degree के लिए। उसके जो मैं उसमें जो आप फॉर्म में इन्फॉर्मेशन देंगे, उसमें जो एड्रेस देंगे बाई पोस्ट आपको उसी एड्रेस पर आपको जो आपकी Degree है वो सेंड कर दी जाएगी CCS यूनिवर्सिटी की। यानी जो आप एड्रेस मेंशन करोगे फॉर्म फिल करते वक्त, उसी एड्रेस पर बाई पोस्ट आपको Degree मिल जाएगी। इस केस में आपको मिलेगी Degree कब तक? 2021 से पहले जिस भी सेशन में आपने अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया, मतलब 2020 में अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया है, 2020 की Degree आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको वन मंथ के अंदर आपकी Degree बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर सेंड कर दी जाएगी। लेकिन जिन्होंने 2021, 22 और 23 के अंदर अभी कोर्स कंप्लीट किया हुआ है उनको अभी वेट करना होता है, उनको अभी डिग्री ऑनलाइन नहीं मिल रही है। आप चाहे ऑफलाइन यूनिवर्सिटी जाके ऑफलाइन फॉर्म फिल करके आपने यूनिवर्सिटी की अगर आपकी डिग्री आ चुकी है तो आप अपनी डिग्री को रिसीव कर सकते हैं। लेकिन ऑनलाइन अभी सिर्फ 2021 तक ही जो स्टूडेंट पास आउट है वही अपने यहाँ पे डिग्री अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन और अपने ऑनलाइन को डिग्री को रिसीव कर सकते हैं घर बैठे बाई पोस्ट। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं देना है इसके लिए। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि यूनिवर्सिटी के अंदर आपको Marksheet कब मिलती है, Provisional Certificate कब मिलता है और बात करें डिग्री तो आपको डिग्री कैसे मिलेगी उसकी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो दोस्तों अगर आप अपना 2021 से पहले आप पास आउट हो चुके हैं और अपनी डिग्री आप चाहते हैं तो ऑनलाइन के फॉर्म कैसे फिल करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है, जिसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या मेरे चैनल पर जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे आपको यूनिवर्सिटी का कोई भी कोर्स करने के बाद आपको Marksheet कब रिसीव होगी, Provisional Certificate कब रिसीव होगा और डिग्री कब मिलती है, सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में शेयर कर दी है।